अंजी दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद गरता होंगे भाई सब बढ़िया होंगे आप देखो इस स्चूडियो में कवर करेंगे दोस्तों इंडिया वूमेन और उस्टेलिया वूमेन के बीच में जो सेकेंड टीटॉन्टी यानि की जो दूसरा टीटॉन्टी मैच केला पाई क्योंकि भाई उनका जो गेंदबाजी सेक्चन था वो उतनी बड़िया परफॉम नहीं कर पाया और सिर्फ एक विगेट गिरा ओस्टेलिया वूमेन्स को और नो विगेट से हैं आप उस्टेलिया वूमेन्स ने मैच को एक तरफा विन गर लिया अगेंस्ट इंडिय वूमेन्स ठीक है और ये बात मैंने आपको वीडियो के अंदर बोली थी जब फर्स्ट मैच की वीडियो मैंने कवर करी थी कि बाई इंडिया वूमेन्स को उपर उस्टेलिया वूमेन्स की टीम हमेशा थोड़ी सी बाहरी पड़ी है तो आप लोग थोड़ा सा फेवर में चलना उस्टेलिया वूमेन्स के साथे थी कि बट देखो किर्केट को अगर किर्केट के इसाफ़ से देखके चलोगे और उसे इसाफ़ से टीम बनाओगे न तो ही दोस्तों आपके टीम विन घर पाईगे ठीक है जहाँ पे ऐली सा पैरी को मैंने देखोगे तो वाइस कैप बनाने पढ़ेगी, यह जहांथना कौन से team पहले बल्ले बाजी करना एगी या फर गेंद बाजी करने आईगी, उसे हिसाब से team आपको set करनी है, किस परकार करोगे, जाकी आपको वीडियो के अंदर मिलेंगी, complete वीडियो देखना है तो हीं पर भी स्किप मत करना, क्योंकि क कोई भी important जो information रहेगी वो आपको मिस नहीं करनी है चैनल पर नहीं हो दोस्तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और notification bell भी ओन कर लेना आगे जो भी वीडियो अप्लोड होंगी सबसे पहले आप लोगों को notification मिल जाएगा वीडियो पसंद आए तो भाई यो वीडियो को like आपको जरूर से कर देना है हमारे टेलिग्राम चैनल के साथ में नहीं जुड़े हो बहुत कुछ आप लोगे आपर मिस करने वाले हो तो टेलिग्राम चैनल को जरूर से जोईन कर लेना किस परकार जोईन करोगे इसी वीडियो के नीचे comment section के अंदर जाओगे आपको link मिल जाएग पलस हमारी जो final team रही उसके अंदर अगर कोई भी change करना पड़ेगा toast के बाद में तो मैं आपको टेलिग्राम पे जरूर से update कर दूँगा जोईन कर लेना टेलिग्राम चैनल को link आपको नीचे वीडियो के comment section के अंदर मिल जाएगा अब यहां पर देखो stats के अगर मैं बात करूँ तो stats के ऊपर एक बात बूलूँ है जो आपको यहां पर 38 matches देखने को मिल रहे है ना यह बाया जिसमें से 37 matches तो यहां पर IPL के खेले गए यानि कि कोई भी domestic league आप लोग लगा लो सिर्फ एक women's का match यहां पर खेले गया है वो आप लोगों को इनको देखे इतना idea है जाए कि पिच का भी है वह आपको कैसा देखने को मिलेगा कि first betting के favor में ज्यादा चीज़े जाएंगी या फिर second betting के favor में ज्यादा चीज़े जाएंगी आप लोग उससाव से फिर easily team बना पाऊँगे इसलिए मैंने आपको overall आकड़े आपे दिखाई हैं तो आपको clear कर दूँ वुमेंस का सर्फ एकी मैस याँ पर खेला गया तो डिवाई पाटिल स्पोर्स अकैडमी वेन्यू रहेगा दोस्तो बाकी ये सारे जो stats है मैं आपको first वीडियो में already clear कर चुका हूँ ये की चीज़ को बार बार repeat कर गे देखो दोस दिसंबर 2022 को जो दोनों टीम्स के बीच में हुआ था ठीक है इंडिया वुमेंस ने पहले बैटिंग करी 170 पलस का स्कोर किया यानि के 172 रंज करे 5 विगेट पर जो की काफी बढ़िया टोटल था अगर वुमेंस के मैच का हिसाब से हम लोग देखके चलेंगे जबकि ँचले लिया वुमेंस की भाईएंटिया वुमेंस को पर और मैंने आपको किलिया लिए बोल दिय था और ये अगर आपने वीडियो मेरा गाले भारी का तुचका का हो धिक है नहीं जो डिके बाइए डिक इनको को लिए बники क ponghen का ओन इ हृघ तो यह आपको थोड़ा सा चीज़े ध्यानक नहीं है ठीक है नीची आओगे देखो यह head to head matches जो दोनों टीम्स के बीच में थे वो मैं आपको लड़ी पिछली वीडियो में भी बता चुकों बाकि एक बार आप लोग खुछ से भी चेक कर सकते हो जापे एक तरफा उसलिया टीम् वुमेन की जो टीम है वो विन करके गई है नेची आओगे दोनों टीम्स के आपको जो लास्ट मैच की परफोर्मेंस रही ना प्लेस की वो एक बार आपको बता दू देखो इंडिया वुमेन की सैड़ से मंदाना ने 28 करे थे सैफाली ने 21 करे रोगरिक्स खाता नहीं खोल पाई हर्मन प्रित कोर के नाम 21 रन वाड़िया बढ़िया खेली थी 25 रन प्लस गेंदबाजी में एक विकेट भी इनो ने निकाला दिप्ती चर्मा ने बैटिंग काफी अच्छी करी थी 36 रन की पारी खेली बट विकेट लेस रही गेंदबाजी में कुछ बढ़िया परफ पर रेनुका सिंग आप लोग जो भी बोलो इनका रोल जो रहेगा वो इंडिया वुमेंड की साइड से गेंदबाजी डिपार्टमेंट में काफी इंपोर्टेंट रहे गया क्योंकि अगर ओस्टलिया वुमेंस के सुरुआती विकेट अगर नहीं निकाले ना तो एक बार उस्टलिया वुमेंस इस मैच में फिर से बहुत बढ़िया पर्फॉर्म करके जाएगे ठीक है बाकी बैटिंग सेक्चन देखोगे तो यार नॉर्मली हमें पर्फॉर्म देखने को मिला दिप्ती और रिचा गोस ने जो है काफी अच्छी पारिया खेली मिडल ओडर में आ या फिर वाइस कैप्टन कर सकते हो अगर आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ में जुड़े होंगे तो आपको ये चीज़ पता होगी बाकि अगर आप लोग नई जुड़े है तो आपको आगे अपडेट्स मिलती रहेंगी तो टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज विकेट था बाकी मेगनस कट के नाम कोई भी विकेट नहीं था ठीक है तो इसलिए वूमेंस का जो टोप ओडर था बैटिंग अंदर स्पेसली बहुत बढ़िया परफोर्मेंस करके गया था तो इसलिए वूमेंस ने एक तरफा मैस को विन कर लिया अब देखो दोनों टीम होगे दोस्तों तो देखो मैंने 11 प्लेयर की टीम की रेट कर रखे है एक बार मैं आपको टीम दिखा हूँ और उसके बाद में आप लोग चेंजिज क्या करोगे वो भी आपको बता हूँआ तो ध्यान से देखना विकेट की पिंग सेक्शन से मैंने अलिसा हिली को टीम में पिक कर रखा है याँ पे देखो मेरी 11 प्लेयर की टीम आपके सामने लेकिन दोस्तों ये वो टीम है जो आप लोग एजिली बना पाऊँगे यानि कि टोप प्लेयर चो रेंगी न वो मैंने पिक कर रखे बट आप लोग किस परकार चेंजिज करोगे वो काफी माईने रखन रहना है इंडिया वूमेंज की बात नहीं बहिए उस चलिया वोमें की साइड से आपको में इनके जो गेंदबाज रहेंगे यान के बोलर्स रहेंगे वो आपको मैक्सिमम पिक करके चलने है तोप के दो से तीन आप लोग बैट्समें लेके चलो कोई दिक्कत नहीं जहाँ पर देखोगे तो यह चार जो प्लेयर रहेंगे ना यह चार प्लेयर तो कॉमन पिक्स रहेंगी आप लोग मान के चलो अगर उस तेलिया वूमेन पहले गेंदबाजी करने आएगी या फिर बैटिंग करने एगी क्योंकि भाई हम मुनी के साथ में मैघराथ आपको वन डाउन बैटिंग करने आएगी और एक विकेट भी गिरेगा तो अपने पास में मैघराथ की ओप्शन है जो वन डाउन बैटिंग कर लेंगी बाकी जो चोट्छी ओप्शन है वो अलिसा पेरी के रहेगी मतलब साथ प्लेयर जो हमने पिक कर रखे उसलिए वूमेंट के ये कॉमन जो रहेंगी वो पिक्स रहेंगी अब माल लिजिए आप लोग चेंज क्या करोगा अब इंडिया वूमेंट पहले बैटिंग करने आएगी न तो आप लोग एक चेंज यहां पर कर सकते हो मैगराथ की जगह पे आप लोगो कोई इनका एक रेगुलर बोलर टीम में पिक कर सकता अब वो चेंज आपको क्यों करना है इसलिए करना है क्योंकि इंडिया वूमेंट पहले बैटिंग करने आईगी तो मैकसिमम विकेट गरने के चांसिस बनेंगे कम से कम साथ आठ विकेट में मानके चलूँगा अब मेन अपने पास में देखो तीन और यह आपे पैरी को अगर मैं एड़ करू तो च्यार गेंदबाज हो जाएंगी एक गेंदबाज एक्षा लेकर चल सकते हो मैगराथ की जगह पे क्योंकि भाई यह मान लो अगर इंडिया वुमेन ने पहले बैटिंग करी और बड़ा स्कोर नहीं किया तो शायद मेगराथ की बैटिंग भी ना आए और अगर बाई चांस बैटिंग आ भी गए तो शायद उतना बढ़िया पर्फूम यह ना कर पाएं क्योंकि भाई आ देखो शायद यह पे हेली और बैट मुनी लास्ट मैच की तरह काफी बड़ी आप पर्फूम कर दे और विकेट अगर जल्दी नहीं गिरा उसलिया वुमेन का तो शायद उतने रंसी ना बचे की मेगराथ कोई बहुत अच्छी पारी खेल पाएंगी तो यह चेंज आप लोग कर सकते हो अगर आपको रिस्की लगे तो रहने देना भाई फिर आप लोग मेगराथ के साथ में सेफली खेलो ठीक है क्योंकि गेंदबाजी में आपके पास में चार गेंदबाज उलड़ी आ जाएंगे ठीक है अब इंडिया वुमेन की साइड़ से आप लोग थोड़े से चेंजिज कर सकते हो में आपने देखोगे मंदाना हर्मनप्रित को और दिप्ती शर्मातीन इनकी में जो है बल्लेबाज रहेंगी दिप्ती वैसे नॉर्मली ओलाउंटर सेक्शन के अंदर है लेकिन बैटिंग कर लेंगी क्योंकि मेडल ओर उतना ज्यादा स्टूंग नहीं है बाकी अब इनुगा की जगह बोलिंग सेक्शन से आप लोग वाडिया को ले सकते हो क्योंकि बैटिंग भी अच्छी कर जाएंगी गेंदबाजी में भी आपको कम से कम दो वर्तों डालके देंगी ही देंगी तो आप लोग यहां पर जा सकते हो 21% सेलेक्शन है डिफरेंचल पिक में के काम आ सकते हैं लेकिन अगर इंडिया वोमें पहले गेंदबाजी करने आए तो आप लोग यहां पर एक कोई भी बैटिंग सेक्शन का प्लेयर ड्रोप करके ना एक एक्षा बोलर भी लेके चल सकते हो आपके पास में प्लस पॉइंट रहेगा क्योंकि हर मैच में उस चल कर आपको चेंजश गरने तो वो चीज़ डिपेंदड करेगी आप डोस की उपर तो टोस के बाद में कोई भी अपडेट हूँगे टेलिग्राम चेलनल पर आपको अपडेट करुगा फाइनल टीममें कोई चेंज गरना पड़र आपके अपको अपडेट करूँगा películा selection captaincy और wise captaincy में बढ़ने वाल है तो आप लोग भी try कर सकते हूँ differential में चलोगे अर्मन प्रित कोर रहेंगी अलिसा हिली रहेंगे सिमर्ती मंधाना रहेंगी बाकी गेंदबाजी section में जो भी team पहले गेंदबाजी करना है उनके किसी एक main गेंदबाज को भी आप लोग अपनी टीमे captain wise captain कर सकते हूँ risk करेगा बट थोड़ा सा risk लेके चलो तो कर लेना safely चलना है तो आपको मैं already options बता चुका हूँ आप लोग उनी के साथ में चलना उमीद करता हूँ दोस्तो वीडियो आपने complete देखा हूगा बाई पसंद आयो तो like कर देना चैनल को भी subscribe कर लेना notification bell कोन कर लेना जो भी वीडियो आगे upload होगी आपको सबसे पहले notification मिल जाएगा मिलते हैं दोस्तो फिर अगले match की वीडियो में उमीद करता हूँ कि आप लोग इस match में एक बड़िया team combination बनाओगे और आपके team अच्छा perform जरूर करेगी